हेलो दोस्तों, बात करेंगे उत्तराखंड प्राथमिक शिक्षा भर्ती के बारे में। तो यहाँ पे जो उनतीस सौ सत्रह पदों की भर्ती प्रक्रिया चल रही है उत्तराखंड में, उसकी 28 अक्टूबर को यहाँ पे फोर्थ काउंसलिंग होनी है। सभी जिलों के द्वारा काउंसलिंग यहाँ पे 28 अक्टूबर को यहाँ पे कराई जाएगी और यहाँ पे 28 तारीख का आपकी जो काउंसलिंग होगी उसमें जितनी सीटें बची होगी जिस डिस्ट्रिक्ट में, उस डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पे उस डिस्ट्रिक्ट के द्वारा लगभग एक सीट पे दो या तीन बच्चे बुलाए जाएंगे। जो आपने मेरिट लिस्ट देखी होगी उसके हिसाब से आपने देखा होगा, जहाँ पे जितनी सीटें रिक्त हैं उस सीटों का रिजल्ट आ चुका है। अभी तक साइट पे आठ ज़िलों का यहाँ पे फोर्थ काउंसलिंग Waiting list आ चुकी है। आपको लिस्ट कहाँ मिलेगी और जो कट ऑफ है उसके बारे में हम आगे वीडियो में डिटेल से बात करेंगे कि क्या है इसका आगे का प्रोसेस और इस बार जो काउंसलिंग होगी उसमें विभाग के द्वारा क्या कहा गया है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं, आप लोग स्कूल एजुकेशन की जो ऑफिशियल साइट है वहाँ पे जाके यहाँ पे आप देख सकते हैं चतुर्थ काउंसलिंग सूची प्रारंभिक शिक्षा। तो यहाँ पे लगभग आठ ज़िलों की अभी तक Waiting list आ चुकी है, जिसमें आपका अल्मोड़ा की आ चुकी है, बागेश्वर की आ चुकी है, टिहरी गढ़वाल की आ चुकी है, चंपावत की आ चुकी है, पौड़ी गढ़वाल की आ चुकी है, चमोली की आ चुकी है, पिथौरागढ़ की आ चुकी है और नैनीताल की आ चुकी है। तो आठ जनपद की यहाँ पे फोर्थ Waiting list आ चुकी है। तो आप सभी लोग यहाँ पे स्कूल एजुकेशन की जो ऑफिशियल साइट है उस पे जाके रिजल्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी बात करेंगे पिथौरागढ़ जनपद की और अल्मोड़ा ज़िले की। ये लोग, ये जो पीडीएफ आपको मिलेगा ये एक्सेल फॉर्म में मिलेगा, तो ये फ़ोन में कन्वर्ट होना थोड़ा पॉसिबल नहीं है, तो ये आपको फ़ोन में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। आप कैफ़े से भी करा सकते हो और लैपटॉप से भी आप या कंप्यूटर से भी आप इसको कन्वर्ट करके देख सकते हैं। बाकी जो छः डिस्ट्रिक्ट है इनका पीडीएफ फ़ोन से ईजिली आप लोग देख सकते हैं। बाकी इन सभी जो आठ ज़िलों की जो Waiting list है ये नीचे हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहाँ पे आपको मिल गई होगी। वहाँ पे हमने बागेश्वर और टिहरी गढ़वाल की डाल दी है। बाकी जो और डिस्ट्रिक्ट की है उसकी Waiting list भी थोड़ी देर में वीडियो पोस्ट होने के बाद आपको मिल जाएगी, आप लोग वहाँ जाके देख सकते हैं। बाकी आपको स्कूल एजुकेशन की ऑफिशियल साइट पर जाके लिस्ट वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और इस बार यहाँ पे टिहरी जनपद के द्वारा भी यहाँ पे शपथ पत्र का एक फॉर्म फॉर्मेट भी दिया गया है उसमें, तो जिन जिन के लिए शपथ पत्र के लिए बोला गया है वो लोग शपथ पत्र का वो फॉर्मेट डाउनलोड करके वहाँ ले जा सकते हैं, वहाँ पे आप शपथ पत्र भर सकते हैं। और कई लोग ऐसे हैं इस बार काउंसलिंग में कि जो लोग नियुक्ति ले चुके हैं और वो जॉब भी कर रहे हैं, लेकिन उनका उनके डिस्ट्रिक्ट में नाम आ चुका है, तो वो लोग वहाँ पे रिजाइन करके दूसरी जगह यहाँ पे ज्वाइन कर रहे हैं। तो इसका प्रोसेस भी चल रहा है काफ़ी डिस्ट्रिक्टों में। और ये भी देखा जा रहा है किसी डिस्ट्रिक्ट में कि जिन लोगों को जॉब किए हुए लगभग एक महीना हो चुका है उनका नाम भी उनके डिस्ट्रिक्ट में आ रहा है। ये काफ़ी काफ़ी सारे लोग पूछ भी रहे थे और काफ़ी ऐसे लोग हैं कि मतलब वो जॉब पे हैं और उनका नाम ही बार बार दोहराया जा रहा है, उनको एक अंतिम मौका दिया जा रहा है Waiting list के जरिए कि आप लोगों को एक अंतिम मौका जा रहा है। ये भी विभाग की कहीं ना कहीं बहुत बड़ी गलती है, क्योंकि स्टार्टिंग में विभाग के द्वारा कहा गया था कि इस बार हम सबकी काउंसलिंग एक साथ कराएंगे ताकि Waiting list ज़्यादा ना निकले। लेकिन विभाग फिर से अपनी जो पुराने वाली नियमावली है उस पर आ चुका है। फिर यहाँ पे लग फोर्थ वेटिंग आ चुकी है। अगर फोर्थ काउंसलिंग में भी पूरे पद नहीं भरे जाते हैं तो इसके बाद भी यहाँ पे फिफ्थ काउंसलिंग आएगी। विभाग पुराने वाले उस पर चले गया, विभाग के द्वारा पहले काउंसलिंग कराएगी एक ही दिन। उसके बाद फिर से विभाग ने क्या किया कि जिन लोगों को जिन्हें काउंसलिंग नहीं कराई उनको एक एक मौका और दे दिया। लेकिन जबकि विभाग ने पहले ही स्पष्ट कर दिया था कि जो विभाग जो काउंसलिंग नहीं कराएगा उसको हम यहाँ पे बाहर कर देंगे काउंसलिंग से। लेकिन विभाग फिर से ही पुराने रवैये पे आ चुका है और इससे क्या होगा कि भर्ती का जो प्रोसेस है वो बहुत लंबा खिंचेगा। अगर फोर्थ काउंसलिंग में पद नहीं भरेंगे तो फिफ्थ काउंसलिंग में उनको दोबारा बुलाया जाएगा या फिफ्थ काउंसलिंग Waiting list आएगी। तो बाकी आठ डिस्ट्रिक्टों की मेरिट लिस्ट आ चुकी है, आप लोग देख सकते हैं। और एक इम्पोर्टेंट अपडेट और है, आप लोग आठ डिस्ट्रिक्टों की जो मेरिट लिस्ट आई है, अगर आपसे कम जितने आप सब माने आपके सत्तर परसेंटेज है ओवरऑल और आपका सत्तर है और सिक्सटी एक वाले का नाम आ रखा है और आपका नाम नहीं आया है, तो आप लोग भी जिस डिस्ट्रिक्ट में ऐसा हुआ है वहाँ पे काउंसलिंग में प्रतिभाग कर सकते हैं। ऐसा विभाग ने हर डिस्ट्रिक्ट में कहा है कि आपसे कम गुणांक वाले का अगर सिलेक्शन हुआ है किसी भी उसमें, तो आप लोग वहाँ पे काउंसलिंग में जा सकते हैं और अपने डॉक्यूमेंट दिखा के वहाँ पे विभाग को बता सकते हैं कि हमारी इतनी परसेंटेज है और हमसे कम वाले का इस पर नाम आया हुआ है, तो आपका यहाँ पे काउंसलिंग उसमें हो जाएगी। क्योंकि पिछले वाली भर्ती में भी ऐसा हुआ था और काफ़ी लोगों लोग नहीं जा पाए थे। लोग कोई इसलिए नहीं जाता है कि वो समझते हैं कि कुछ ज़्यादा कोई दिक्कत होगी या नहीं आ पाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपका अगर ज़्यादा परसेंटेज है और कम वाले का नाम आ रखा है तो आप बिल्कुल वहाँ पे जाइए और आपकी काउंसलिंग हो जाएगी। बाकी और भी अपडेट आती है कुछ तो आपको चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा।